Hello दोस्तों, आप सभी को गुलाब जामुन जैसी मीठी मीठी नमस्कार और उसी के साथ आप लोगों का स्वागत है मार्केट के पैचअप या ब्रेकअप शो में। कल के दिन होने वाली है FINNIFTY की expiry, जहां पर हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे और उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को देखेंगे, जैसे कि YATHARTH हो गया और वेदांता, और कुछ आईपीओ की कल लास्ट डेट होने वाली है जिन्हें भी हम आज के दिन चेकआउट करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर हम एफ आई आई और डी I data checkout करते हैं तो एफ आई ने आज नाइनटीन हंड्रेड करोड़ की सेलिंग करी है, वहीं पर डी आई ने वन थाउजेंड एटी करोड़ की बाइंग करी है। नेट में सेलिंग का फिगर एक मेजर फिगर है, लेकिन एफ आई आई की कंटिन्यूसली सेलिंग हो रही है पिछले कुछ दिनों से, जो हमारे लिए क्वेश्चन का पॉइंट हो जाता है। मार्केट में हमें पॉजिटिव साइड की कंफर्मेशन के लिए एफ आई आई को दोबारा से बाइंग पर आना पड़ेगा, जहां से हमें एक सिग्नल मिल सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर हम कुछ आईपीओ की बात करते हैं, सबसे पहले अगर हम concord ipo की बात करते हैं जिसकी होने वाली है कल लास्ट डेट। जैसे कि आज YATHARTH के आईपीओ में एक पुअर लिस्टिंग हमें देखने को मिली है। हाउएवर लिस्टिंग के बाद उसमें एक अच्छा मोमेंटम आ चुका है, लेकिन उसकी वजह से concord biotech में भी एक इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा, जो एक सर्टेन पॉइंट होने वाला है आज के टाइम पे। लेकिन फिर भी अगर मैं इसमें अपने पर्सनल फाइनल डिसीजन की बात करूं तो बीइंग एन अग्रेसिव, मैं जहां पर इसे रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करने वाला हूं अपने हर फैमिली मेंबर के अकाउंट से। अगर इसमें बाय चांस काफी अच्छा सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिल जाता है, जैसे कि एच एन आई में फिफ्टी एक्स और क्वालिफाइड में भी फिफ्टी एक्स के करीब का मुझे सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाता है, तब वहां पर मैं बीइंग एन अग्रेसिव होकर एच एन आई कैटेगरी में अप्लाई करने का प्रोग्राम करूंगा। लेकिन अगर उससे कम देखने को मिलता है तो सिर्फ रिटेल कैटेगरी में ही अप्लाई करूंगा। लेकिन जहां पर हमें हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो मेंटेन करना पड़ेगा, because अगर मार्केट में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो हमें यहाँ पर इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए अगर मैं लिस्टिंग की बात करूं आज के टाइम पे मेरी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग तो माइनस फाइव से ट्वेंटी परसेंट की रेंज निकल कर आती है। तो उस चीज को हमें माइंड में रखते हुए अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो को मेंटेन करके ही अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके कोई डिसीजन बना लीजिएगा। मैं अपना पर्सनल डिसीजन आप लोगों को दे चुका हूं एजुकेशन और लर्निंग पर्सपेक्टिव। सिमिलरली कल दो एस एम ई आईपीओ की भी लास्ट डेट होने वाली है, जिसमें से सबसे पहला होने वाला है YUDIZ solution limited ipo और उसी के साथ साथ सेकंड होने वाला है sangani hospitals लिमिटेड। अगर मैं दोनों आईपीओ में अपने फाइनल डिसीजन की बात करूं तो मैं दोनों आईपीओ को अप्लाई नहीं करने वाला हूं जहां पर, because दोनों आईपीओ मेरे रिस्क रिवार्ड रेशियो में नहीं बैठ रहे हैं, तो वहां पर मैं इन दोनों आईपीओ को क्लियरली अवॉइड करने वाला हूं। लेकिन ये मेरा पर्सनल डिसीजन होने वाला था, आप लोगों का जो भी अपने रिस्क रिवार्ड को मेंटेन करते हुए एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ कर कोई एक्शन लीजिएगा। उसी के साथ साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक हमारे पास होने वाला है एलिकॉन इंजीनियरिंग, यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो। एक अच्छा मूव इस स्टॉक ने वैसे दिया है काफी टाइम से। हालांकि इस स्टॉक को हम तब यूज किया करते थे जब ये दो सौ के आसपास था और वहां से तो काफी अच्छा इसने मूव दे दिया है। अब की बार अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इसने एक फ्लैट बेस का पैटर्न बनाया जिसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। कल के लिए इमीडिएट नोटिस में रह सकता है। अगर ये हमें सेवन सेवेंटी फाइव के लेवल के आसपास मिलता है तो वहां पर हमारे लिए ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव स्टॉक नोटिस में रह जाएगा, जहां पर ये अपना ब्रेकआउट रिट्रेस करने आ जाता है। लेकिन हमारा स्टॉप लॉस काफी ज्यादा छोटा होना चाहिए, एक परसेंट से ज्यादा का स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। लेकिन इसमें हमें पहली सपोर्ट जो मिलेगी सेवन फोर्टी फोर की मिलेगी, जो इसकी ट्वेंटी की मूविंग एवरेज होने वाली है।
सेकंड स्टॉक हमारे पास होने वाला है वरुण बेवरेज। अगर कल के दिन ये स्टॉक हमें आठ सौ तीन से आठ सौ पंद्रह की रेंज में मिलता है तो वहां पर हमारे लिए ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव स्टॉक नोटिस में रह सकता है, जो इसकी बीस और पचास की मूविंग एवरेज होने वाली है, जहां पर हम इसे दो परसेंट के स्टॉप लॉस के साथ इजीली स्टडी कर सकते हैं। एक और स्टॉक वेदांता, जिसने काफी ज्यादा दिक्कत दे रखी है हमारे इन्वेस्टर्स लोगों को, और वो सोच रहे हैं कि कब उठेगा, लेकिन ये उठ नहीं रहा, डेली के डेली और ही ज्यादा गिरता जा रहा है और काफी ऊपर के प्राइस पर लोग इस स्टॉक में फंसे हुए हैं। लेकिन जो ऊपर के प्राइस में फंसे हुए हैं उनके बारे में तो हम आज के टाइम पे इस स्टॉक में कुछ नहीं बोल सकते हैं। लेकिन अगर मैं इसमें फाइनल और डू और डाई सपोर्ट की बात करूं तो वो हमारे पास निकल कर आती है दो सौ छह की, जो इसकी इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगी। अभी ये काफी ज्यादा दूर है अपनी सपोर्ट से, लेकिन कभी भी हमें फॉलिंग नाइफ का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, इस चीज को हमें समझना पड़ेगा। अगर मैं इसमें स्ट्रेंथ की बात करूं तो जब तक ये स्टॉक दो सौ छियासी या फिर हम कंफर्मेशन के लिए तीन सौ के ऊपर नहीं जाता तब तक के लिए इस स्टॉक में एक अच्छी मूवमेंट हमें पॉजिटिव साइड में देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन हाँ, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव पोजीशन हमें इसमें मूव्स देखने को मिलेंगे, लेकिन वहां पर मैं इस स्टॉक को यूज नहीं करूंगा because और भी बेटर अपॉर्चुनिटीज हैं। लेकिन अगर हमें लॉन्ग टर्म का पार्ट बनना है इस स्टॉक में तो दो सौ छह के पास हमें इसमें इंपॉर्टेंट एरिया देखने को मिल रहा है, जहां पर ये हमारे लिए investing purpose for the long term in notice में रह सकता है। लेकिन हालांकि मैं लॉन्ग टर्म के लिए जब मेरा टाइम पीरियड फाइव ईयर से इंक्रीज हो जाता है वहां पर मैं म्यूचुअल फंड को प्रेफर करता हूं। अगर आप लोगों को म्यूचुअल फंड में या इंश्योरेंस सेगमेंट में कोई भी हेल्प चाहिए हो या फिर आपको म्यूचुअल फंड खुलवाना तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं, आपकी क्वेरी को जल्दी से जल्दी सोल्व कर दिया जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन हुई थी YATHARTH हॉस्पिटल I P O की लिस्टिंग। लिस्टिंग हमें काफी बुरी देखने को मिली है, लेकिन आफ्टर the listing हमें एक अच्छा मूव वो देखने को मिल चुका था। यहाँ पर एक सीखने वाला पॉइंट ये होने वाला है, देखो तीन सौ का प्राइस था इस I P O का, जो इसका कट ऑफ प्राइस था। अगर ये स्टॉक कट ऑफ प्राइस के नीचे खुलता और वहां पे तीन सौ के लेवल को क्रॉस करने के लिए वो रेजिस्टेंस हो जाता, तो वहां पर जो तीन सौ हमारे पास प्राइस था वो हमारे लिए एक सप्लाई एरिया बन जाता और वहां पर तीन सौ एक मेजर रेजिस्टेंस बन जाता, जिसे क्रॉस करना इतना इजी नहीं रहेगा। आपको बेस्ट एग्जांपल देता हूँ, उस स्टॉक को स्टडी कर लीजिएगा, आपके काफी ज्यादा डाउट दूर हो जाएंगे। उदय शिवकुमार इंफ्रा का I P O आया था, उसके चार्ट को देखिएगा, आपको पता लग जाएगा कि वो सप्लाई जोन कैसे बना था। वहां पर हमारे लिए परफेक्ट एग्जाम्पल होता है। लेकिन अगर हम इस स्टॉक की बात करते हैं, एक अच्छा मूव हमको मिल चुका है, एक्सपेक्टेशन से काफी ज्यादा पुअर लिस्टिंग हमें देखने को मिली है। लेकिन अगर हम इसकी इमीडिएट सपोर्ट की बात करते हैं, जो ट्रेडिंग लेवल की अगर हम बात करते हैं, तो ये ट्रेडिंग लेवल हमारे पास आ जाता है तीन सौ अट्ठाईस का, जहां से हम दो परसेंट नीचे का इसमें स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं अगर हमारी एंट्री हुई हुई है। ये हमारे लिए एक ट्रेडिंग का लेवल होने वाला है। लेकिन अगर ये स्टॉक तीन सौ पैंतीस के लेवल को क्रॉस करता है तो हमें इमीडिएट तीन सौ सैंतीस, तीन सौ उनतालीस और तीन सौ तैंतालीस तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस वहां पे सिर्फ आधे परसेंट का होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हमारी क्वांटिटी काफी ज्यादा कंट्रोल में रहेगी, because अभी नया नया लिस्टिंग हुआ है तो इसे सेटल होने में कुछ टाइम तो लगेगा ही। और उसी के साथ साथ अब अगर हम आज के दिन निफ्टी की बात कर लेते हैं तो निफ्टी ने एक बहुत ही बुरा दिन निकाला है, और वो बुरा दिन इसलिए because हमारे लेवल्स पर एंट्री तो हुई है लेकिन हमें अच्छी मूवमेंट नहीं मिली है, तो इसलिए वहां पर हमें दिक्कत देखने को मिली है आज निफ्टी में हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग। लेकिन काफी बार ऐसे दिन भी आएंगे तो इस चीज को हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम फिर भी बात कर लेते हैं आज के दिन की, जहां पर हमारी एंट्री हो चुकी थी पुट में, जहां पर हमारे एक छोटी सी मूव ही मिली थी, बड़ी मूव नहीं मिली थी। लेकिन अगर हमने यहाँ पर एग्जिट नहीं किया तो हमारा यहाँ पर तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट हो चुका था, जिसे हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। फिर भी हमारी एक ही ट्रेड जनरेट हुई थी, लेकिन अगर हमने यहाँ पर बुक कर लिया तो ये हमारी सेकंड एंट्री पर स्टॉप लॉस हिट हो चुका था, जिसे हमें मानना पड़ेगा। उसके बाद एक घंटा यहाँ पर मार्केट सस्टेन कर चुकी थी, जो हमारे लिए रेजिस्टेंस सपोर्ट बन चुका था, और यहाँ पर ये हमें फिर से एंट्री का मौका मिलता है, फिर से हमें एक छोटी सी मूव मिलती है, कोई बड़ी मूव नहीं मिलती है। लेकिन अगर हमने हमारे लेवल्स के अकॉर्डिंग भी काम किया, हमारी जो क्वांटिटी होने वाली थी ट्रेड्स की वो काफी ज्यादा कम हो चुकी थी, जिसके बेस पर हम काफी ज्यादा बच चुके थे। तो यहाँ पर ये लेवल्स हमें अनलिमिटेड ट्रेड्स होने से बचा लेते हैं। और उसी के साथ साथ अगर हम कल के दिन बात करते हैं लेवल्स की, तो हमारे पास मेजर रेजिस्टेंस जो निकल कर आएगा nineteen thousand seven hundred five का निकल कर आएगा, जो हमारे लिए रेजिस्टेंस होने वाला है। इसके ऊपर हमें मूवमेंट तभी देखने को मिलेगी जब मार्केट इसके ऊपर जाकर एटलीस्ट एक घंटा सस्टेन होनी चाहिए। और उसी के साथ साथ इमीडिएट जो सपोर्ट हमें मिलेगी वो हमको मिलेगी जे वाला level nineteen thousand five twenty का आप बोल सकते हो। इसके नीचे अगर मार्केट जाती है तो हमें नाइनटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, तो वहां पर हमारा नोटिस रह सकता है। और नाइनटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी हमारे लिए इमीडिएट और मेजर सपोर्ट का काम करने वाला है कल के लिए। लेकिन हमें कल का दिन भी ऐसी जिगजैग वाला देखने को मिल सकता है, दो साइड की मूवमेंट देखने को मिल सकती है, तो इसलिए हमें वहां पर कल के दिन भी थोड़ा सा कंट्रोल क्वांटिटी में काम करना पड़ेगा। जैसा कि हमारी कल की वीकली एक्सपायरी में बात हुई कि ये वीक हमारे लिए एक रेंज बाउंड वीक रह सकता है। और उसी के साथ साथ अगर हम ऑप्शन चेन डाटा को भी देख लेते हैं तो नाइनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड हमारे पास मेजर रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है और nineteen thousand five hundred immediate support हमें वहां पर देखने को मिल रही है डाटा के बेसिस पर। उसी के साथ साथ कल के दिन होने वाली है FINNIFTY की expiry. FINNIFTY की expiry पिछली बार पहली बार ऐसा हुआ था जहां पर हमें एक छोटी सी रेंज में FINNIFTY की expiry निकल चुकी थी और हमें एक बड़ी मूवमेंट नहीं मिली थी। लेकिन अगर हम कल के लिए FINNIFTY की बात करते हैं तो अगर मार्केट में हमें सबसे पहला इमीडिएट रेजिस्टेंस FINNIFTY में मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड का। जब मार्केट इसके ऊपर जाएगी और पंद्रह मिनट सस्टेन करेगी तब हमें जाकर ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड तक की मूवमेंट देखने को मिल सकती है। मेजर सपोर्ट हमें मिलेगी FINNIFTY में नाइनटीन थाउजेंड एट फिफ्टी की, जो हमारे पास ये वाला लेवल होने वाला है। ये हमारे पास मेजर सपोर्ट रहने वाली है FINNIFTY में। अगर FINNIFTY में हमें ये लेवल टूटते हुए देखने को मिलता है नाइनटीन थाउजेंड नाइन सेवेंटी का, तो हमें nineteen thousand nine hundred, nineteen thousand eight fifty तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। ट्रेलिंग इंपोर्टेंट हो जाएगी, लेकिन इसके नीचे जाते ही पंद्रह मिनट सस्टेन करना भी जरूरी हो जाएगा। बिना कंफर्मेशन के हम कोई भी काम नहीं करेंगे, इसलिए कंफर्मेशन का वेट करना जरूरी हो जाता है।
अगर हम एक बार ऑप्शन चेन डाटा को देख लेते हैं, हालांकि इसे दोबारा से कल के दिन फिर से देखना पड़ेगा पंद्रह मिनट ओपनिंग होने के बाद कि क्या डाटा बन के आता है। मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा अगर कुछ इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिला। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट मार्केट लव फेस सर्च करके वहां से भी ज्वाइन कर सकते हो। तो ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड हमारे पास इमीडिएट रेजिस्टेंस और ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड हमारे पास मेजर रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड हमें इमीडिएट सपोर्ट जहां पर देखने को मिल रही है एज पर डाटा। लेकिन जितनी भी चीजें जहां पर डिस्कस हुई है वो सिर्फ एजुकेशन, लर्निंग और केस स्टडी पर्सपेक्टिव हुई है, जहां पर कोई भी किसी भी तरीके की इन्वेस्टमेंट टिप या एडवाइस नहीं दी गई है। फिर भी अगर आप लोगों को भी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग करनी है तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ कर ही काम कीजिएगा। तो देवी और सज्जनों, उम्मीद है आप लोगों को जहाँ पर काफी कुछ सीखने को मिला होगा। तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।